तो दोस्तों जो पेशेंट्स हमारे पास आउट स्टेशन से एसील सरजरी करवाने के लिए हॉस्पिटल में आते हैं वो हमसे यह डाउट कॉमनली पूछते हैं कि कितने दिन यहां पर उन्हें रुपने की जरूरत है और क्या वो टाइम फिरेट रहेगा जब उन्हें फॉलो जवाब है आज की तारीक में जहां पर डिजिटल मीडिया और ओनलाइन फॉलोप वीडियो कॉल्स के थू फॉलोप बहुत कॉमनली करे जा सकते हैं और जहां पर हम लोग पेशेंट को एजुकेट करने के लिए यह वीडियो बनाते हैं प्लस फिजियो थेरपिस्ट जो फॉलोप रहता है टू वीक्स के उपर जब हम कहते हैं पेशेंट से कि उनको अपने सूचर या स्टिच रिमूफ करवाने की जरूरत है सेकंड फॉलोप रहता है एट एट अरूप जब तक हम चाहते हैं कि पेशेंट क्यों सारी की सारी जो रेंज है उनकी पूरी चाल आज से पेशेंट का देख इसके साथ दोस्तों जिस दिन सर्जरी हमारी प्लाइन रहती है एसी लाच करते हैं अज़न से concealं नोचे ली सेकंड अनिकी जियो फ्यार्य वन ए कि पेशेंट को डिस्चारज कर दिया जाता है complete weight bearing walking के साथ अगर उनका isolated ACL reconstruction हुआ है तो इसी के साथ अगर कोई और surgical procedure होता है तो weight bearing के protocols और knee bending के protocols basically change हो जाते हैं वो आपके orthopedic surgeon आपसे surgery से पहले और surgery के बाद definitely share करते हैं तो कुल मिला करके दिखा जाए दोस्तों तो ACL surgery के होने के बाद करीब करीब चार बार से 6 बार तक आपको अपने डॉक्टर के पास आम तोर से जाना होगा अगर इसका protocol के अंदर कोई भी change आता है तो वो आपके orthopedic surgeon या आपके जो भी treating person है physical therapist है physiotherapist है वो आपको उसमें कुछ changes definitely कर सकते हैं depending on the condition या depending on the surgery जो आपकी हुई है और depending on कि आपकी progress with rehab कैसे रहती है कुछ patients रहते हैं जो कि rehab को बहुत comfortably follow कर पाते हैं और range उनकी बहुत time से आ जाती है कुछ patients on the contrary ऐसे रहते हैं जहां पर range of movement जो है वो थोड़ी सी delayed आती है पर किसी भी patient को जब तक वो अपने consistently follow up कर रहे हैं तो उनको डरने की घबराने की पर से कोई आवशक्ता नहीं है अपने orthopedics surgeon को please group में रखे और इसी से I think आपको सबसे बहतर result मिल भाए